नमस्कार भाईयों और बहिनों जंगली मेडिसिंग यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज आपको एक एजी बिच्चिति में अधुद बनस्पति के वाले में बताने वाले हैं जो साथ आपने कभी सोची नहीं होगी यह बांदा एक दुल्ला बनस्पति है जो प काफी चमतकारी लाब दिखाते हैं मैतर इसके पत्तों को रख देने से तूटी हुई हटी जोड़ने लगती है अर्थोराइटिस, आमा आतिशाल, सभी प्रकार की ब्लेडिंग, ओवर ब्लेडिंग, भांदान से रहंतों और नहीं पुरानी खासी, सपेद दांग, धातुर जैसी अनेक बीमारिया चुट्कियों में ठीक हो जाती है, यदि आप इस वीडियो को सुरू से लेके अंतर तक देखते हैं तो आज आपको एक महत्मुर जानकरी प्राप्त होगी, जो आपको हमेशा काम आएगी, सबसे पहले तो हम आपको इसकी पहचान करा देते हैं, यह बांदा है, और यह बांदा एक परजी भी पौधा होता है, जो जमीन पर ना उप करके, किसी अन्य पेड़ पर उपता है, यह बांदा किसी भी पेड़ पर लग सकता है, जैसे कि आप यह दूसरा पेड़ देख रहे हैं, यहाँ पर भी इस पर बांदा लगा हुआ है, लेक यह किसी भी इससे पर लग सकता है, और जहां पर भी यह लगता है, वहां पर एक गांट जैसी बन जाती है, और यह गांट के द्वारा ही, जिस पेर पर यह आसिरत है, उसी से भोजे प्रयाप्त करता है, और फलता पूलता है, इस पर इस तरह के लाल रंगे फूल लगते हैं, बैसे बांदा की कुछ प्रिजातियां होती हैं कुछ सपेद फूल वाले बांदा भी होते हैं बांदा की साखाएं पतली और लंबी होती हैं जो नीचे की तरफ लटकी हो ही होती हैं इस तरह के पत्ते लगते हैं जो कुछ मोटे होते हैं बांदा के फूल और पत्ते तो आपने देख लिए हैं इस पर फल भी लगते हैं बैसे तो बांदा किसी भी पेड़ पर लग जाता है लेकिन बनसपत्ति सास्त के अनुसार यदि ये है पीपल का पेड़, बरगद, बेर, अनार, बूलर, नीम, आम, बिल्व आधी के पेड़ो के अलाबा इसके काफी सारे ऐसे और्सदिय प्रियोगी हैं जो बहुत ज्यादा प्रभाप साली हैं अब इस बांदा को भी अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग नाम से जाना प्रिचान हो जाता है आपकी जानकारी बढाने के लिए हम आपको इसके कुछ नायम बता दे का बंगाली में बरमांदा पंजाबी में अमुट नेपाली में एजेरू मर्याला में इकका कनारी और कनेर में बंध धूलू नाम से जाना पेचाना जाता है और इसका बनस्पतिक नाम है डेंथ्रो पथिम फालकेटा अब आप भी हमें कमेंड करके बताएं कि आप कौन से चेतर में इसको क्या नाम से जानते हैं यदि आप इसका कोई गोन जानते हैं तो वह भी नीचे कमेंड बाक्स में बता सकते हैं आयवर्द के मत के अनुसार बांदा का पोधा शीतल, लगू, रूप्ष, कसाय, तीक्त, मधुर, तिर्दोष हर और कफ पितिश आमक होता है यहां बने रोपक, गिराही, मूत्र बिरेचक, शोब, वान, विश, बात बिकार, अश्मरी, सरकरा, मूत्र कुच्चू, मूत्र वातरक्त आदी में बहुती लावकारी होता है, इसकी चाल, इस्तंबक तथा मादक होती है, इसका पौधा, सीतल, वाजीकर, मूत्रल होता है, तो चलिए अब जानते हैं इस बांदा के कुछ और दिय प्रियोग, जिनकी मदद से आप विविन प्रिकार के रोग दूर कर पा पैसे रखने वाली जगा पर यादी आप इसको रख देते हैं तो धन्यदान की ब्रद्धी होती है, जिन लोगों के घर में क्लेश बना रहता है, आप सी जगड़े होती हैं, वहाँ पर ये बांधा उन समस्याओं को दूर करता है, क्योंकि इस पेल में चुम्बकी अगुन होते हैं, जो पेल पर चिपक कर गांट बनाता है और उसी से अपना भोजन गरन करता है, इसलिए पारावेरिक संबन्नों को बनाने के लिए भी इसका तांतरिक में प्रियोग बहुत अच्छा किया जाता है, कभी भी किसी भी बनस्पत्ति को नश्ट नहीं करना चाहिए, ज तूटी हुए हट्डियों को बहुत ही जल्दी जोड देता है, बांदा की गांट का थोड़ा सा हिस्सा काट कर या फर इसकी तहनिया और पत्तों को लेकर चोटे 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 टुकडे करकर छाये में सुखा कर बालिक चूले बनाकर लख ले, और अब 3-5 गिराम की मातरा में, रोज सुबह साम गाय के दूट के साथ से बन करने से हट्डियों की सभी प्रकार की कमजोरियां दूर होती हैं, तूटी हुए हट्डियां जल्दी जोडने लगती हैं, और हट्डियां मजबूत बनती हैं, तूटी हुए हट्डियों को जोडने के लिए इसका एक और इसके ताया 2-4 पत्थों को पीस कर बालिक पेष्ट मनाकर टूटी वडडी उपर लेप कर देने से, ज़ल्दी अड़ी चुरने लगता है। या कि टूटी वडडी के उपर इसके पत्थों को बाँद देने से भी अच्छा लाम मिलता है। सभी प्रकार की ब्लेडिंग को रोकने के लिए इसके पत्ते तुरंट खादा दिखाते हैं यह रक्त अतिशार, भेंकर देस्तों में हैजा, महिला में ओवा ब्लेडिंग, आदी में रक्त को रोकने की बिसे दवा है इसके दोचार बत्तों को पीज कर, पानी में घोल सर्वत की तरह पीने से आराम मिल जाता है पुरानी बीमारी में कुछ दिन तक लगाता है प्रियोक करने से समपूर लाब मिलता है सभी प्रकार के मूँ के छालों को दूर करने के लिए इसके 2-3 पत्तों का काला बना का कुल्ला करने से मूँ के छाले ठीक हो जाते हैं सभी प्रकार के पेट दर्द में बांदा की टेहनिया, फूल, पत्ते, आधिका चुरन मनाका यदि थोड़ी-थोड़ी मातरा में खिलाते हैं तो पेट दर्द की समस्या ठीक होती है सभी प्रकार के दर्द को रोकने के लिए बांदा के पत्तों का रस 5 ml तक यदि पिला दिया जा तो सभी प्रकार के दर्द ठीक हो जाते हैं कान की समस्या और कान में दर्ध होने पर बांदा के पत्तों का रस दोदो बुन्ठ कान में टपकाने से कान का दर्ध ठीक हो जाता है हाथी-कान, जिसे फाइल-ेरिया भी कहा जाता है इस समस्या को दूर करने के लिए बांदा का एक बहुत ही अच्छा पूरियो Only बांदा की जड़ यानि कि इसकी जड़ का छोटा हिस्सा लेकर रागे में बांद कर याद़ी पीरित पेर पर बांदिया जाए तो हाथी पार की समस्या ठीक होने लगती है साथ मैं बांदे की जड़ का चूण एक से दो गिराम की मातरा में घी के साथ रोज सेवन कराना चाहिए इससे बहुत जल्दी लाब मिलता है यदि बुखार की समस्या है तो बुखार को दूर करने के लिए बेल और बांदा के चूण को दो से तीन गिराम की मातरा में चार्ज के साथ नियमेच सेवन करने से बुखार की समस्या ठीक हो जाती है जो व्यक्ति सुक्र में है धाजुचाय तो अपन दोस या धात लोक से परिशान है बेल बांदा की टेहनियां और पत्तों को लेकर बारिक चूण बनाकर लख लें और एक से दो ग्राम की मातरा में रोज नियमेच सेवन करते हैं तो उनकी समस्या कुछी दिनों में ठीक हो जाती है सपेद दागों को दूर करने के लिए बांदा के पत्तों का रस निकाल कर 5-5 ml की मातरा में नियमेच सेवन करना चाहिए उस रस को सपेद दागों पर लगाना चाहिए जिससे सपेद दाग की समस्या ठीक होने लगती है यदि कोई घाव है और जो भन नहीं रहा है तो बांदे के टहनियों को पीस कर उस घाव पर लेप कर देने से घाव जल्दी भनने लगता है भहेंकर से भहेंकर नई पुरानी सभी प्रकागी खांसी को दूर करने के लिए बांदा के पत्तों को छाया में सुखा कर बारिक पाउडर बना कर रख लें और फिर दो से तीन गिराम की मातरा में शहद और अजरक का रस्म मिलाकर सुवे साम चटाते हैं तो सभी प्रकागी खांसी ठीक हो जाती है तो देखा आपने इस चमतकारी बांदे के कितने सारे फायदे हैं बैसे तो यह बांदा किसी प्रकागा नुपसान नहीं करता है यदि उसीत मातरा में इसका सेवन किया जाए तो लेकिन मातरा से अधिक सेवन करने पर यह आपको हनी भी पहुचा सकता है इसलिए अधिक महातरा में इसका सेवन ना करें या पर अपने बैद की साला अनुसार ही इसका उप्यूप करें आसा करते हैं कि जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि आप इस बांदा के बारे में कोई जानकारी रते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हो सकता है कि आपकी दिवी जानकारी किसी के काम आ जाए वीडियो को लाइक कीजिए और अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए आपको फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में नमस्कार